आज के इस वीडियो में देखने वाला है कि state bank of india का एटीएम पिन जनरेट कैसे करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने नज़दीकी एटीएम मशीन में जाना होगा, इसके बाद कार्ड को मशीन में घुसाना होगा। जैसे आप घुसाएंगे इसके बाद आपको एटीएम मशीन के डिस्प्ले पे आपको दिखेगा लैंग्वेज सेलेक्ट करने का ऑप्शन, आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपको पिन जनरेशन पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे देखेंगे लिखा होगा please enter your account number, यानी कि आपके पासबुक में जो अकाउंट नंबर है आपको देख के इस बॉक्स में भरना होगा। जैसे आप भर लेंगे, इसके बाद भरने के बाद आपको यहाँ पे दिखेगा प्रेस if correct, तो आपको इस पर क्लिक करना होगा। तो मैं अच्छे से अकाउंट नंबर यहाँ पे भर रहा हूँ। भरने के जैसे ही यहाँ पे भरेगा इसके बाद मैं प्रेस if correct पे क्लिक करूँगा। ये मैंने प्रेस if correct पे क्लिक किया। इसके बाद यहाँ पे दिखा रजिस्टर मोबाइल नंबर डालने का ऑप्शन, तो यहाँ पे रजिस्टर मोबाइल नंबर डालना होगा। इसके बाद प्रेस if correct पे क्लिक करना होगा। कुछ सेकंड्स के बाद आपको यहाँ पे दिख जाएगा पीला लाइन में कि आपका जो एटीएम पिन का जो जनरेशन है यानी कि ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद आपको फिर से यहाँ पे दिखेगा एक स्लिप, तो आपको स्लिप और एटीएम कार्ड निकालना होगा। और यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक एसएमएस जाएगा, वो चार डिजिट का रहेगा, उसको यहाँ पे आपको अच्छे से रखना होगा। फिर से आपको कार्ड घुसाना होगा एटीएम मशीन में। इसके बाद आपको डिस्प्ले पे दिखता होगा लैंग्वेज का, तो आपको लैंग्वेज फिर से सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद आपको कुछ सेकंड्स के बाद आपको यहाँ पे दिखेगा आपके डिस्प्ले पे पिन जनरेशन को नहीं बल्कि ऊपर में बैंकिंग है उस पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे आप बैंकिंग पे क्लिक करेंगे तो आपको बहुत सारा ढेर सारा ऑप्शन दिखेगा। इस ऑप्शन में से आपको पिन चेंज का ऑप्शन ढूंढना है, इसके बाद उस पर क्लिक करना है। तो मैंने यहाँ पे क्लिक किया। इसके बाद यहाँ पे दिख रहा है enter any number between ten and ninety nine, यानी कि दस और निन्यानवे के बीच से दो डिजिट का यहाँ पे नंबर डालना होगा। तो मैंने यहाँ पे डाला और यहाँ पे मैंने येस पे क्लिक किया। जैसे यहाँ पे येस पे क्लिक किया तो यहाँ पे लिखा है please enter your current pin, यानी कि आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे जो पिन गया होगा उसको यहाँ पे देख के यहाँ पे आपको भरना होगा। तो मैं यहाँ पे देख के यहाँ पे भर दिया। इसके बाद इसके बाद यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे लिखा रहेगा प्लीज़ इंटर your pin, यानी कि आप जो नया एटीएम पिन जनरेट करेंगे तो यहाँ पे आपको भरना होगा, तो अपने हिसाब से यहाँ पे भर दीजिए। इसके बाद यहाँ पे re enter your new pin, यानी कि जो आपने भरा उसको फिर से दोबारा भरना होगा। इसके बाद कुछ सेकंड्स के बाद आपको यहाँ पे दिख जाएगा कि आपका जो ट्रांजेक्शन है वो कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद आपको नीचे फिर से एटीएम कार्ड निकालना होगा। निकालने के बाद कुछ सेकंड्स के बाद आपको फिर से एटीएम पिन एटीएम को घुसाना होगा और इसमें फिर से आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करना होगा। लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे ये इसलिए मैं कर रहा हूँ क्योंकि मुझे यहाँ पे अपना बैलेंस चेक करना है, तो मैंने यहाँ पे ये किया। इसके बाद मैं बैंकिंग में फिर से गया। बैंकिंग में जाने के बाद यहाँ पे आपको बैलेंस इंक्वायरी का ऑप्शन है, उस पर आपको क्लिक करना होगा। फिर से आपको टू डिजिट यहाँ पे डालना होगा और यस करना होगा। इसके बाद अपना जो आपने एटीएम पिन बनाया है उसको यहाँ पे डालना होगा और सेविंग पे क्लिक करके आपको यहाँ पे बैलेंस इंक्वायरी हो जाएगी। तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और नए चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।